सार्क 550 बाइफेसियल सोलर पैनल है यह दोनों साइड से विजली जनरेट करता है बैक साइड में भी हम आपको लेके चलेंगे मोटर इस पर भी चल सकता है और इस पर यदि इस पर यदि कोई चलाते बीएफडी पर तो उनको इनवर्टर बैटरी लगाने की जरूत नहीं मोबाइल का जो इमाई पे कर रहे हैं उसके बराबर भी इमाई पे कर रहे हैं तो सोलर लगा लेंगे क्या बात है यह एक नॉर्मल पावर बैकप सोलूसन है इनवर्टर बैटरी है जहां पर पावर कट की प्रॉलम है जिसे आफिस रेस्टोरेंट जोलरी सॉप यह सब में इस बिजली जाता जाती है और मतलब ऑफिस है तो वहां पर एक मिनट के लिए भी बिजली नहीं जाना चाहिए ठीक बात है उस तरीके के लिए यह पावर वैकप सोलूसन है दोस्तों आज यह वीडियो होने वाली बहुत जाता शांदार एक्दम धमाकेदार आज हम आप लोगों को दिखा रहे हैं बहुत ही जवरदासा प्रॉडट जैसा कि आप लोगों पता है कि आज कल बिजली कितनी महिए हो गई है बिजली के बिल देख सकते हैं आसमान चूर हैं तो आज मैं आप लोगों को सोलर पैनल दिखाने वाला हूँ मतलब आपने देखा होगा सोलर पैनल तो हर जगे मिलने हैं लेकिन बेस्ट कॉलिटी के देखिए सोलर पैनल आप लोगों को यहां पा पूरे मिलने वाले हैं और इससे आप अपने बिजली के बिल काफी तो यहीं से लगेंगे और new new product new technology के देखे यहां पूरे product आप लोगों को मिल जाएंगे तो यहां से आप लोग देखिए सिंगल भी लगवा सकते हैं और अगर आप किस्तों पर लेना चाहते हैं तो उसका भी option देखिए आप लोगों को लोगो पूरा मिल जाएगा तो चलिए लोगों का रहा था लूम solar के लिए तो सार इबा बताएजिए आप किनकी चीज़ों में डिल करते हैं आपर देखे पिछला वीडियो जो हम देखे थे कि आप बताये थे बिजली का विल होगा जीरो जीरो कैसे होगा आपके वीडियो में बहुं सारे का consumer का question था solar लगवाने हैं या नहीं हम किसान हैं तो हमारे लिए आप क्या कर रहे हैं हम बिजली का बिल कम करना चाहते तो हमें आप क्या करके देरे क्योंकि आप रखे हुए मतलब सारा solution देखिए आप लोगों को लूम solar पे मिलने वाला है आप देखते हैं कि day by day मतलब बिजली कितनी महंगी होती चली जा रही है और बिल कितना ज्यादा बढ़ रहा है तो उसका देखिए पूरा solution आप लोगों को यहां पर मिल जाएगा आप solar लगए और बिजली का बिल जीरो आप कर सकते हैं यहां पर सबसे पहले आप यहां से सुरुआत करते हैं क्योंकि एक consumer की जरूरत कहां से इसलान तरीके से समझ रहे होंगे चाहे वहाँ छोटी बैटरी हो या बड़ी बैटरी हो एक बैटरी बारा वोल्ट का होता है मतलब कि जिसके इनवर्टर लगा हो है हां मतलब हां जिनके पास एक inverter और एक बैटरी बैटरी हो तो उनके लिए यह सोलर पैनल सुटेबल रहता यह आप देख रहे हैं और यह इसका जो वाटेज है वह यहां लिखा हुआ रहता है तो अभी तक जो आप देखे होंगे 12 वोल्ट का यह इस प्रोड़क्त की सबसे है और यह प्रोड़क्त का फीचर है जो नए लोग देख रहे हैं जिनको नहीं पता इतना डीटेल उनके लिए बताएजी कि अगर को एक पैनल यह लगाए तो इससे क्या-क्या चल जाएगा देखे यह सोलर से क्या-क्या चलेगा आज के दिन मे जितने भी उपकरण है सब कुछ चलता है यहां पर हम आपको एक एक चीज करके दिखा देंगे यदि आप यह सोलर पैनल खरिते हैं तो आप अपने घर में टीवी पंखा कूलर लाइट लैप्टॉप कंप्यूटर मोबाइल चार्जिंग यह सब असानी से आप कर सकते हैं और उनको जिनके पास इनवर्टर बैटरी पहले से है उनको सोलर पैनल और इसके साथ लगने वाले एसे स्रीज लगाने की जरूरत पड़ेगी तो कम खर्चे में वह अपने इनवर्टर बैटरी को सोलर पैनल से चार्ज कर सकते हैं और इसका खर्च के हम बात करें तो करीब आप के पास inverter बैटरी होगा तो तीस से चालीस हजार के बीच में आपके घर पर सोलर बिजली आ जाएगे और इसको यदि आप किस्तों पर लेना चाहते हैं क्योंकि आज के दिन में ये माई की फैसलिटी बहुत बिल्कुल किसे के पाइसना पैसा नहीं है तो किस्तों पर भी है उसके बराबर भी ये माई पर लगा लेंगे क्या बात है तो यह हो गया उनके कंजूमर के लिए अब चलते हैं जो बड़े कंजूमर है जो सबसे जादे यूज किया जा रहा है जी वह है यह आप देख रहें तो काफी बड़ा पैनल है यह सार्क 550 बाइफेसियल सोलर पै लगवाना चाहिए तो फ्रेंट साइड में अब देखे यह इतना बड़ा आप दिखा देजिए कि इतना बड़ा इस सोलर पैनल रहता है जादा तर यह सोच रहे हैं कि तीन किलो वाट पाच किलो वाट हम सोलर लगा लें तो कितना जगह की जरूरत पड़ेगी ठीक बात है निए जगह तो उनको फीट यह मान चले तो तो उनको एक का designer का यह साइज है है हु मसह क्ति दूसरा क्या होता है कि शोलर पैनल लगाने में एक बम एक मूडियल है जे जिए को तीन किलो वाट लगाने की जरूरत पड़ेगी तो उतना जगह ज़ाज़ ज़ना बहुत जाएंग तो यह आपको आज आ जाएंगे आपको इसके पीछे का फीचर दिखाते हैं सबसे पहले यहां पर आके देखे कि solar panel में ज़्यादा तर लोग यह नहीं पहचान पाते हैं कि कितने watt का solar panel है तो यहां पर एक छोटा सब्सक्राइब जाता है जो कि यह इस तरीके से यहां पर लगा हुआ है मैक्समम पावर 550 वाट का वीयों सी होता है टेकनिकल टर्म है जो इंजीनियर है या जो सुरर लगवाना चाहरें उनको पता रहता है यह 50.28 पचास पॉइंट वोल्ट और एंपियर 14 एंपियर इतना यह तीन परामिटर इनको जरूरत रहता है दूसरा रहता है इसका वेट कि एक मोडिल का वेट कितना है था 42.5 और यह डाइमेंशन है जो आप दिखा दीजिए क्योंकि बहुत ज्यादा जरूरी है यह में में दिया हुआ है ठीक है हीट में कनवर्ट करेंगे तो जो नंबर हम बताएं हो नंबर मिल जाता है उसके बाद इसका आप देखे दो वायर दिया हुआ है ठीक है यह इधर जो सोलर सिस्टम में ज्यादा जाता है ओंगी तो यह टेकनिकल कंजूमर को लग रहा होगा कि बोरिंग है बट जरूरत है जानने के लिए तो यह हो गया उसके बाद प्रेम आता है अप देखे वह सारे सोलर पैनल में आप देखे होंगे लोग प्राइस पर जाते हैं कि इस बता है चींकि जो लाइफ रहती है मोडिल की पचीछ साल की होती है पचीछ साल के लाइफ एंस्यूर करने के लिए उनको मजबूत फ्रेम देने की जरुरत है तो दो तीन चार तो कि सोलर पैनल लगाने में एंगल की जरूरत पढ़ती है कि कितने एंगल पर कहा पर लग तो कोई भी एंगल को चेंज लगाना चाहते हैं तो यह ओल के एकॉर्डिंग लगा सकते हैं तो यह सोलर पैंड का यह बज़वाइस सोलर सेल है जो एक सोलर सेल देखे यह वर्ड टू त्री फॉर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टें तें बजबार में यह हाँ बाइफेसल और इसके उपर आपने प्राइसिंग को कम करने के लिए कहीं ने कहीं सोचते हैं कि यह वाला यह बाइफेसल है इसी का हम दूसरे पैनल में जाएंगे तो उसका मोनोफेसल बोलते हैं जो एक साइड से यह वाइट सिट लगा हुआ रहे हैं तो कि यह सोलर पैनल हम क्यों लेंगे क्यों लेगे सभी बाइसा जहां पर इसपेस का लिमिटेशन रहता है जहां जाग जाएंगे जैसे कि कोई ऑफीस हो गया त्री हो गया जिनके पास सर्फेस रूफ है उनकी जरूरत ज़ादा है बर्ट इस्पेस कम है तो यह एक सोलर पैनल इसी साइज में यदि हम लगाएंगे तो यह 20% बिजली ज्यादा बना के देगा एक दिन और पचीस साल का जब आप कोई कल्कुलेट करेंगे तो यह बहुत बड़ा है यदि कोई 10 किलोवाट का सोर पैनल लगाते हैं तो 10 किलोवाट में उनको एक किलोवाट का जनरेशन एव होना चाहिए तो वहां पर इस लगता है तो जनरली आप देखते होंगे टीन सेट फैक्टरी के ओपर जितने भी जगा रहते हो टीन सेट पर रहता है यह वहां पर यह सोलर पैनल नहीं लगता है इसी का जो दूसरा प्रोड़क्ट है मोनो फेसियल अचा वह लग जाता है उ सबसे लेटेश्ट को जी का प्रोड़क्ट है अरे वह यह आपको देखने वे फ्रीज लग रहा होगा जैसे कि इतना यह पूरा का पूरा यह एनर्जी स्टोरेज है अच्छे यह पूरा आपका पूरा यह है हां इसका नाम एक्लान्टा है इसकी चार बेनिफीट्स है जो G Soon को सबसे ज्यादे फाइदे मन है इस प्रोड़क्ट पेशर और पिछी फिच्ब के पीछे ठीक है पहला जो है लाइप बैटरी की मैं अरज हप कर सकते हैोjust का है से डवल लाइफ है इसका फास्ट चार्जिंग है क्योंकि जैसे हम लोग अपने कैमरा लैप्टोप यह सब में बैटरी यूज करते हैं और आपको तीन से चार घंटे में बैटरी फुल चार्ज होता है उसके बाद क्या है आयोटी सबसे बड़ी बात है आज के दिन में परती है सिर्फ पानी डालने की टेंसन नहीं है और इस पेस आपके सामने है काफी कॉंपैक्ट सी देखिए तरह के पूरा बॉक्स में देखिए पूरा मशीन दी आ जाएगी ठीक है इसको इसका बेनेफिट के इसरी क्या फाइदा इसको लेने का देखिए यह बेनिफिट श्टोरेज में बेनिफिट लिए वह बैटरी यह बैटरी बैटरी है जो लिफियम बेस्ट बैटरी एक लिए बैटरी आप करने के लिए एक एमसे दे रखे अरे वा क्या बात एक तो अन आफ करने के लिए हमसे भी है दूसरा कि बैटरी चार्ज है यह डिस्चार्ज है कितना परसेंट चार्ज है उसके लिए बैटरी लेवल इंडिकेशन अच्छा यहां शुब ही करता रहेगा ठीक प्रॉब्लम आता है तो उसके लिए अलार्म का फंक्षन है मॉवाइल से कनेक्ट करने के लिए यहां पर आरेस पॉर्टी फाइव का पूल दिया हुआ है इक जोस्ट फैन है ओके हैंडल है अभी तक रसी वाला आता होगा अभी देखे हैंडल दिया हुआ कि क्या बात है यहां पर यह इंवाटर करने के इसको करने से इसल्म कैसे होता है इसलिआ कैसे किये हुए घक एक इस तरीके से से बना हुआ स्ट्रीप जहां पर हम सो लगाना रहता है जो भी स्ट लाएंगे सार Obrig से अफ। तो यह एक नॉर्मल पावर वैकप सॉलूशन है इन्वर्टर बैटरी है जहां पर पावर कट की प्रॉलम है जिसे ओफिस रेस्टोरेंट जोलरी सॉप यह सब में इस्तेमाल कर सकते हैं अच्छा जहां पिजली जाता जाती है मतलब ऑफिस है तो वहां पर एक मिनट के लिए बिजली नहीं जाना चाहिए ठीक बात है उस तरीके के लिए यह पावर वैकप सॉलूशन है इसकी और एक खास बात क्या है इसको सोलर पर भी कनेक्ट कर सकता है जो सोलर पैनल हम अभी दिखाए उस पर इसको करेंगे उसके लिए सब लगता है कि डीसी साइड के लिए डीस आप पानी पानी हो जाएगा लेकिन मोटर इस पर चला सकते हैं चल जाएगा ओके क्या बात है तो यह फुल मतलब एक जो थिरी भी एच के फोर भी एच के जो घर है यदी वहां पर यदी इस तरीके से प्लान करते हैं तो उनके इंटाइर होम उनके लिए यह पावर वैकप सोलुसर तो यह पुरा का पुरा सिस्टम है और इसकी कोस्ति की बात करो तो एकिस रेंज में आजाए सर कोश्ट का देखे कोश्ट शोलर लगवाने का जो खर्चा है वह आप छोटे मोडिल से लेके बड़े मोडिल तक 30,000 से 35,000 से सोलर चालू हो जाता है तो वहां पर खर् तो प्राइस के लिए भीवर को हम यह बताएंगे कि आप लूम सोर के वेब साइट पर जाएं आप वहां पर सपोर्ट टीम से बात करें क्योंकि बिना रिक्वार्मेंट का एक्जैक्ट प्राइसिंग आपको पता नहीं बताए जा सकता है और यह बॉक्स देख रहा हूं वी चलाते बीमनी पर उनको onna vital सब्सक्राइज नहीं है अच्छा लेकिन हर जगाङ पर यह नहीं लग सकता है यह अशे के लिए है जैसे कि जो आटा कि का म काम करते है यह किसान हां है मोट पानी का मोटर के चलाने के लिए काम कर रहें मतलतलि जहां पर मोटर है वहां पर यह और यह सोलर पैनल लगा के पूरा काम कर सकते हैं अच्छा जी अप्रेट करना बहुत एजी है कोई भी जैसे पीवी इंपुट लिखा हुआ है यहां पर मोटर का कनेक्शन है अउन आफ करने के लिए यहां से एक और आउन कर दिया जाएगा तो यहां से कोई भी कि यूजर आउन आफ कर सकते हैं तो इसका बेनिफीट्स यह है कि जो डीजल और पावर कट के पॉश्ट से परिसान है वह यह वाला सोलूसन लेकि वह अपना काम कर सकते हैं देखें यह सोलर इंवार्टर है अभी जो इंवार्टर दिखाए वह ऑफ ग्रीड इंवार्टर जी कर सकते हैं अच्छा इस पर सकते हैं यह वह अच्छा पर सिस्टम लगाने पर सरकार उनको सबसीडी भी देते हैं अर्या वाव किसके सबसेडी शीडी स्युन्व सर्फ continuar मिली पर अच्छा नलिचार विल सकते हैं जीरो भी कर सकते हैं आप लोग को यहाँ पूरा मिलजाए गा सब्सक्राइब बहुत लोगों के इतना बजट नहीं होगा कि बो सोलर पैनल वगर लगवा सकें सारी डिवाइस लगवा सकें तो लोन वगर कि क्या-क्या option दे रखा है कैसे कोई किस्टों में ले सकता आपसे देखे जैसे कि हम अभी थोड़ देर पहले बात किये थे कि सोलर पैनल यदि आप मोवाइल से भी कम किस्ट पर आप सोलर लग लगवाने का खर्चा का जम्मा करना है अब वो किस उसके बाद मतलब अगर एक लग का लग रहा है तो कुन से कम 20 जार रुपया उनको रखना है पहले असी हजार तक का लोन करवा सकता हो जाएगा लोन करवाने के लिए उनको ड़क्मेंट की जरूरत होती है जिसमें से वह अधार काड पैन काड और इंकम का प्रूफ अच्छा और इलक्रिसीटी विल यह चार ड़क्मेंट कंपल सरी है जो चार ड़क्मेंट यह रखते हैं तो उनका लोन हो जाता है हो जाएगा ओके तो कोई कहीं से भी लगवा सकता है सरी या लोकली कोई होना चाहिए नहीं यह को एक इंजिनियर विएट की सुग्दा की हमारे इंजिनियर उनके घर पर जाते हैं कि यह पूरा का प्यूत्राइक जनकारी जल्दी मिलता नहीं किसी को हां तो इंजिनियर जाते है थी प sürगवे सुग्वार्मेन को समाझते क्नों के लिएन पूर तक बात है कि एक बने के जब फाइनल करते हैं तब लोन के लिए जाता है आगे प्रोसेस होता है यह जो प्रोड़क्ट हम लगाये हुए है जे वीडियो के माध्यम से तो आप लोग सिर्फ देख पा रहे होंगे बिल्कुल यह प्रोड़क्ट लगाया गे कि आप लोग आके प्रोड़क्ट को प्रोड़क्ट कर सकते हैं उनकी जानकारी के लिए हमारे वेबसाइट लूमसोर.com पर जाके वहां से पता कर सकते हैं